जय हिंद साथियों, मैं COMMANDO BIND SIR। कैसे आप सब? शायद अच्छे होंगे। तो CISF Fireman का जो भी अभी physical होने वाला है 26 तारीख से, तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि जिनके पास दो प्रॉब्लम है। नंबर एक तो उनका चेस्ट बता रहे हैं कि सर हमारा चेस्ट कम है, और नंबर दो वो बता रहे हैं कि चेस्ट हमको फुलाने नहीं आ रहा है। तो दोनों चीज़ का हम सोल्यूशन देना चाहते हैं। सबसे पहले हम बता रहे हैं आपको कि चेस्ट फुलाना कैसे, बहुत ही ईजी है, बस आपको पता नहीं है, इसलिए आपको कुछ नहीं करना। जिस समय आपका चेस्ट नापा जाएगा एकदम नॉर्मल इस तरीके से खड़े हो जाना, सांस को एकदम बाहर छोड़ देना है, नॉर्मल खड़े हो जाना है। उसके बाद जैसे ही बोलता है फुलाने के लिए, आपको क्या करना है कि सांस लेना है अंदर, हवा पूरा अंदर लेना है और चेस्ट को बाहर निकाल देना है। देखिए बेसिक तरीके से हम बता रहे हैं आपको। इस तरीके से आप जो है देखिए, अभी अभी मैं बोल रहा हूँ लेकिन अपना सांस अंदर ही रखा हूँ। ये देखिए हमारा चेस्ट कितना बाहर आ गया। अब इसको हम छोड़ रहे हैं, देखिए ये, तो यही करना आप साइड से बता रहे हैं, ये जैसे साइड से हो गए आप, देखिए बस यही है, यही टेक्निक है और कुछ नहीं है। डाइट से आपको क्या लेना है, आप दूध खूब लीजिए, अंडा खूब लीजिए, उसके बाद आप ड्राई फ्रूट्स लीजिए, चना और मूंग भी लीजिए, केला लीजिए, ये सब चीज़ लीजिए डाइट्स में आपने। अब हम आपको बताना चाहते हैं जिसका 1-2 सेंटीमीटर चेस्ट कम है, आपको 2 से 3 फीट ऊपर या 3.5 फीट ऊपर जितना आप लगा सकते हैं, अपना पैर ऊपर रखना है, नीचे हाथ रखना है, डिप्स मारना है, जितना हो सकता है उतना हाथ को फैला लें, हाथ नज़दीक ना रहे और चेस्ट एकदम पूरा ज़मीन में टच होना चाहिए। देखिए जैसे ये, ये, ये हाथ चौड़ा रहे, हाथ पूरा आपका चौड़ा रहना चाहिए, चेस्ट एकदम यहाँ पे आना चाहिए, घुटना फोल्ड नहीं होना चाहिए। ये, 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 ये। तो मैं आपको एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ मेरे दोस्तों, अगर ये एक्सरसाइज आप करते हैं तो 1-2 सेंटीमीटर जिसका कम है चेस्ट, तो बहुत ही जल्दी यानी 10 से 15 दिन जाते जाते आपका देखते देखते ही चेस्ट बढ़ जाएगा, आपको पता भी नहीं लगेगा। लेकिन ये एक्सरसाइज जितना भी आपके पास समय मिलता है, सुबह शाम रात में दिन में जब भी समय मिलता है, अपना बॉडी वार्म अप थोड़ा सा कर लीजिए, उसके बाद ये एक्सरसाइज करिए, खूब करिए, डाइट्स लीजिए जो मैंने आपको डाइट्स बताया है। अरे यार क्या नहीं कर सकते हो आप इस उम्र में, क्या नहीं कर सकते हो इस उम्र में। तो ऐसा जोश और जुनून होता है कि जून के महीने में भी अगर जमीन पर मार दे पैर तो पानी निकल सकता है। जोश होना चाहिए, फौज में भर्ती होने के लिए आ रहे हो। सांस तब फूलेगा जब आपके अंदर जोश नहीं रहेगा। जोश रहेगा तो सांस आपको नहीं रोक सकती, आपका पैर का दर्द नहीं रोक सकता है। आप हिम्मत रखिए, जोश रखिए और आगे बढ़िए। आपको रुकावट जरूर बनेगा ये दर्द, लेकिन रुकना नहीं है मेरे दोस्तों, आगे बढ़ना है। अपने मम्मी का, अपने पापा का, अपने इलाके का नाम रोशन करना है और अपने सपने को साकार करना है, ये वर्दी पहनना है, इस देश का राष्ट्रभक्त एक सच्चा सिपाही बनना है। अगर ये हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को लाइक करें, सपोर्ट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद साथियों, मैं COMMANDO BIND SIR।